और ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं Commonwealth Games के पदक वीरों से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ये मुलाकात अपने आप में बेहद खास, क्योंकि ये वादा जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किया था जब ये पदकवीर कॉमनवेल्थ गेम में जाने से पहले किया था, और ये जो है उसके बाद अब ये वादा निभाते हुए पीएम नरेंद्र मोदी नजर आ रहे हैं। देखिए अनुराग ठाकुर और तमाम आ, वो पदकवीर जो है नजर आ रहे होंगे। लेकिन देखिए इस बार जो है Commonwealth Games अपने आप में बहुत ज्यादा खास रहा है। इकसठ पदक इस बार भारत ने अपने नाम किए हैं और जिसमें से 22 गोल्ड मेडल। ये देखिए जो चेहरे पर मुस्कुराहट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की साफ तौर पर नजर आ रही होगी। लेकिन देखिए आज जो है ये मुलाकात होनी थी जो अपने आप में बहुत खास है। एक बार फिर
ये ये लगभग 80 एकड़ में सहजन के पत्तों को उगाते हैं। 100 ग्राम इन पत्तों के पाउडर को लगभग 600 से 800 तक के भाव में आराम से बेच देते हैं। आपको भी शुरू करना है तो अभी डाउनलोड कीजिए फ्रीडम ऐप को।
से जानकारी दे दे कि Birmingham में भारत ने 22 गोल्ड मेडल, 16 सिल्वर मेडल और 23 ब्रॉन्ज मेडल के साथ अपने अभियान का जो है वो अंत किया था। लेकिन देखिए एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वादा किया था वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए, प्रधानमंत्री ने वादा किया था कि जब खिलाड़ी कॉमनवेल्थ गेम्स से लौटकर आएंगे तो वो उनसे मिलने के लिए समय निकालेंगे और अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वही वादा जो है वो पूरा कर रहे हैं। और इस बात सबसे खास बात ये रही कि भारतीय एथलीटों ने जो है Commonwealth Games 2022 में सबसे ज्यादा पदक रेसलिंग और वेट लिफ्टिंग में जीते हैं। भारत अठारहवीं बार इन खेलों में हिस्सा ले रहा था। इसमें कुल मिलाकर 104 पुरुष और 103 महिलाओं ने हिस्सा लिया था, लेकिन हर किसी ने अपना एक वो मुकाम हासिल किया। और हमेशा से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगर हम बात करें तो ये हमेशा से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हौसला अफजाई का एक तरीका रहा है। आपको इससे पहले भी याद होगा नीरज चोपड़ा से जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की वो मुलाकात रही थी तो शायद उसे कोई नहीं भूल सकता। ना केवल नीरज चोपड़ा, ना केवल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जबकि पूरा हिंदुस्तान किस तरीके से हौसला अफजाई करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नजर आए थे। लेकिन आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Birmingham Commonwealth Games के विजेताओं से मिल रहे हैं। PM Modi अपने आवास पर इन भारतीय खिलाड़ियों से मुलाकात कर रहे हैं। Birmingham में भारत ने 22 गोल्ड मेडल, 16 सिल्वर मेडल, 23 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। पीएम ने खिलाड़ियों के Birmingham रवाना होने से पहले उनसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात भी की थी, उनका हौसला बढ़ाया था। और अब एक बार फिर से PM Modi पदक वीरों से मिलकर उनका हौसला बढ़ा रहे हैं। सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही नहीं, पूरे देश को, पूरे हिंदुस्तान को आज गर्व है इन तमाम पदक वीरों पर, क्योंकि सिर्फ हिंदुस्तान का नाम जो है इन्होंने किस तरीके से विदेश में जाकर रोशन किया है। Birmingham में Commonwealth Games में किस तरीके से भारत ने जो है पदक जीते और उसके बाद इन खिलाड़ियों से मुलाकात करते हुए PM Modi.